और इसको हम देसी स्टाइल में थोड़ा सेक करेंगे। तो ये दोस्तों सेक हो गया है। तो ये मैं कबाब लिया हूँ दोस्तों, चिकन कबाब, इसको खाएंगे। चेस। हम्म टेस्टी दोस्तों। अब ये करने के बाद ये कैसा लगता है दोस्तों, मैं लाइफ में फर्स्ट टाइम खुद ट्राई करने जा रहा हूँ। मैं आपको क्या बताऊँ, हाँ, पर ये पीने के बाद आपको ज़रूर बता सकता हूँ मुझे कैसा लग रहा है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, पी के देखते हैं कैसा लगता है। चेस। हे दोस्तों नमस्कार, welcome to my channel दोस्तों। तो दोस्तों मैं आज आपके लिए एक और whisky लेके आया हूं जो कि आपने थंबनेल में देखा हुआ है। और उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा दोस्तों कि मैंने कुछ ही दिनों पहले एक और whisky का रिव्यू किया था जिसका नाम था रॉयल स्टैग। तो रॉयल स्टैग whisky का मैंने आपको रिव्यू दिया है। मैंने वो रिव्यू अपने फ्रेंड के साथ दिया था दोस्तों। फ्रेंड के साथ हमने एज एक्चुअल रिव्यू दिया था उसका, कैसे वो लगती है, उसका कॉकटेल भी बनाया था दोस्तों। और बहुत ही बढ़िया वीडियो है दोस्तों, अगर आपने नहीं देखा अभी तक तो प्लीज़ मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। उसका आ, मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन में भी देख रखा है और बेल आइकन में भी है दोस्तों। तो उसी तरह दोस्तों आज एक और whisky मैं आपके लेके आया हूँ एज पर डिमांड। आपके लिए आज एक और whisky लेके आया हूँ जिसका नाम है royal stag barrel selected. ये भी वही कंपनी की है दोस्तों और कह सकता हूँ उसका बड़ा भाई है। तो ये है दोस्तों रॉयल स्टैग बैरल सेलेक्टेड। तो इसके बारे में आपको बता दूं दोस्तों, ये भी सीग्राम कंपनी का ही है दोस्तों और सुलेरा प्रोसेस में बना हुआ है whisky. ये थोड़ा कहते हैं कि रॉयल स्टैग से थोड़ा खास है दोस्तों, तो मैं देखना चाहता हूँ क्या खास है। तो ये काफ़ी देखने में आप देख रहे हैं दोस्तों, काफ़ी बढ़िया इसका डिज़ाइन लग रहा है बोतल का, आप देख सकते हैं। तो ये दोस्तों मैं बताना चाहूँगा ये अधिया है, ये हाफ है और इसकी बोतल हमारे पंजाब में सात सौ की मिलती है दोस्तों और अधिया मिलता है तीन सौ साठ रुपये का दोस्तों। तो ये मैं तीन सौ साठ का लेके आया हूँ हाफ, और सात सौ की बोतल मिलती है हमारे पंजाब में। आपके यहाँ कैसे कितने की मिलती है हाफ वाटर या बोतल, आप मेरे को कमेंट में बता सकते हैं दोस्तों, तो मुझे पता चले मेरी वीडियो कौन से स्टेट से देखा जा रहा है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों समय ना वेस्ट करते हुए आज इसका हम आपको रिव्यू देंगे। सबसे पहले मैं इसकी करूंगा नोजिंग। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, let's go. तो सबसे पहले दोस्तों इसको मैं खोलूंगा। अब इसका सील कहाँ है, इसका जैसे आम सील होते हैं हर जगह वैसे ही सील लगी है, कोई अलग चीज़ नहीं है। तो इसको मैं ऐसे दांत से खोलूंगा दोस्तों जैसे मैं खोलता हूँ, और इसको हम देसी स्टाइल में थोड़ा सेक करेंगे। तो ये दोस्तों सेक हो गया है। अब सबसे पहले इसको हम इसमें डालेंगे नोजिंग करने के लिए ग्लास में।
तो ये दोस्तों मैंने गिलास में डाल दिया, आप देख रहे हैं। तो ये मैं ज़्यादा नहीं लूँगा, बीस से पंद्रह से बीस एम एल ही लिया है। तो इसकी नोजिंग करेंगे इसको दोस्तों, इसको रख देंगे हम साइड में। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको नोजिंग करके बताऊंगा कैसे लगती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, let's go. तो दोस्तों नोजिंग का मैं आपको बताना चाहूँगा, एक्चुअली इसकी नोजिंग मैं कर रहा हूँ तो मुझे इसके जो अल्कोहल के भपके हैं, अल्कोहल के पंच टाइप जो स्मेल आ रही है वो आ रही है दोस्तों। तो इसमें स्मेल तो आ रही है अल्कोहल के पंचेस की, और इसमें थोड़ा सा ज़्यादा नहीं कहूँगा, बहुत ही कम स्वीटनेस की स्मेल आ रही है। वो I think molasses की है कि या कोई वनीला हो सकता है, तो दोनों में से कुछ हो सकता है। और इसमें थोड़ा सा मुझे वुडी फ्लेवर और स्मोकी फ्लेवर भी आ रहा है। स्मेल करने में वैसा महसूस हो रहा है कि ये ऐसा लग सकता है। तो चलिए दोस्तों, ये मैंने आपको स्मेल करके बता दिया। अब एक्चुअल में ये नीट पीने में कैसे लगती है दोस्तों वो मैं आपको बताना चाहूँगा। तो चलिए दोस्तों नीट ट्राई करते हैं, let's go, cheers.
Oh no!
हम्म हम्म तो आपको दोस्तों मैं नीट का रिव्यू देना चाहूँगा दोस्तों। इसको जब मैं अपने टंग्स पे रख रहा हूँ नीट लेने के लिए, तो रखते सारी काफ़ी हार्ड सा पंच आ रहा है, काफ़ी हार्ड पंच लगता है। और ये अंदर ले जा रहा हूँ तो आ, कुछ मात्रा में लग रहा है कि अंदर चीरते हुए अंदर को जा रहा है, महसूस हो रहा है मुझे। बट हाँ दोस्तों, जैसे इसको मैं ले रहा हूँ कुछ सेकंड तक टंग्स में लग रहे हैं, कुछ सेकंड तक अंदर तक पेट तक चीरते हुए महसूस हो रहा है, और कब कुछ सेकंड बाद वो गायब हो जा रहा है दोस्तों, उतना नहीं पता चल रहा है। बट हाँ, फर्स्ट टाइम में पंच कर रहा है दोस्तों। तो बाकी तो उतना नीट में हार्ड नहीं लगा है, जितना हार्ड लगा मैं आपको बता दिया, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं किस हिसाब से हार्ड है ये। तो इसमें जैसे मैं बता रहा था, इसमें कुछ स्वीटनेस की भी आ रही है, I think इसमें कुछ मोलेसियस भी मिक्स है।
और हो सकता है वनीला टाइप भी कुछ मिक्स है दोस्तों। और हाँ, इसमें स्मोकी फ्लेवर भी आ रहा है और वुडी भी थोड़ा फ्लेवर आ रहा है दोस्तों, तो उसके कारण भी थोड़ा हार्ड लग रहा है। तो अदरवाइज ठीक है दोस्तों, बट ये है कि मैं नहीं कहूँगा, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा आप इसको नीट पीजिए। हार्ड है दोस्तों, ये टंग्स में लग रही है, कुछ सेकंड और अंदर जा रही है, तो कुछ सेकंड के लिए लग रही है पर लग रही है दोस्तों। तो इसको आप नीट नहीं ट्राई करिएगा। तो चलिए दोस्तों आगे इसमें हम दो एक दो बर्फ़ डाल के और थोड़ा सा इसमें सोडा डाल के फिर आपको ट्राई करके बताता हूँ कैसा लगता है। तो चलिए दोस्तों, इसमें हम ज़्यादा नहीं, एक आइस क्यूब का टुकड़ा लेंगे। ये पड़ गया दोस्तों। इसमें ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा सोडा डालेंगे दोस्तों, ये थोड़ा सा सोडा डालेंगे हम, बस। देख रहे हैं दोस्तों, आप सोडा भी डाल सकते हैं, पानी भी डाल सकते हैं। तो मैं थोड़ा गैस के लिए सोडा डालता हूँ, तो आप पानी भी मिला के टेस्ट कर सकते हैं। तो इसको हम थोड़ा चिल्ड करेंगे दोस्तों। तो ये चिल्ड हो रहा है दोस्तों। अब इसका मैं देखता हूँ टेस्ट कैसा आता है। टेस्ट वैसे ही बरकरार रहता है हार्डनेस वाला कि कुछ हमें आराम मिलता है इस टेस्ट में। तो चलिए दोस्तों ट्राई करते हैं, let's go.
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
हम्म तो दोस्तों आपको मैंने इसमें बर्फ़ डाल के और थोड़ा सा सोडा मिक्स करके मैं बता रहा हूँ कि इसमें हार्डनेस थोड़ी कम हो गई है दोस्तों। जो हार्डनेस लग रही थी चीरते हुए अंदर जा रही थी या जीभ में लग रही थी, तो वो कम हो गई है, पर अभी भी हार्ड है दोस्तों, पूरी तरह कम नहीं हुई है, पर हार्ड है, पर पहले से कम हो गई दोस्तों। तो ये मैं आपको बता दिया हूँ, इसमें सोडा या पानी के साथ भी आप बर्फ़ ले सकते हैं, उस हिसाब से आपको कैसे लगती है वो भी मैंने बता दिया। हाँ, हार्डनेस कम हुई है दोस्तों, पर जो होती है ना बिल्कुल कम होनी, वैसा कुछ महसूस नहीं हो रहा दोस्तों। तो चलिए इसको ख़त्म करते हैं, let's go. तो दोस्तों आपने देखा कि मैंने आपको इसका स्मेल लेके बता दिया है रॉयल स्टैग बैरल का। उसके बाद आपको मैंने नीट पी के भी दिखा दिया है, मुझे स्मेल में कैसा लगा वो भी आपको बता दिया मैंने लाइव। अब मुझे नीट पीने में कैसा लगा, उसके बाद मैंने आइस क्यूब डाल के सोडा के साथ भी ट्राई किया, उसका भी मैंने आपको रिव्यू दिया है कि कैसा मुझे महसूस हुआ दोस्तों। तो अगर आपने इसको ट्राई किया है नीट, आपको कैसा लगा तो आप मुझे कमेंट दे सकते हैं दोस्तों। और आपको बर्फ़ सोडा के साथ कैसा लगता है उसका भी कमेंट मुझे दे सकते हैं, ज़रूर दीजिएगा दोस्तों, उससे काफ़ी हेल्पफुल मिलता है हमें। तो दोस्तों अगला मैं आपको कॉकटेल का रिव्यू दूंगा, उससे पहले अपना मैं माउथ फ्रेश करना चाहूँगा दोस्तों, क्योंकि मैंने नीट भी पिया और अभी आपके सामने मैंने बर्फ़ सोडा डाल के भी पिया है, तो उससे काफ़ी पंचिस बन चुके हैं मुंह में। तो उसको गायब करने के लिए हम लेंगे हमारा चखना दोस्तों। तो आज चखने में दोस्तों है हमारा सीख कबाब दोस्तों, ये आप देख रहे हैं सीख कबाब है दोस्तों, तो चिकन सीख कबाब कहते हैं इसको। तो चलिए इससे मैं मुंह फ्रेश करता हूँ दोस्तों। तो ये मैं कबाब लिया हूँ दोस्तों, चिकन कबाब, इसको खाएंगे। चेस। हम्म टेस्टी है दोस्तों। इसमें हम थोड़ा नींबू डालेंगे। हम्म नींबू के साथ और अच्छा लग रहा है दोस्तों। अब इसमें हम लगाएंगे tomato ketchup. Hmm hmm very very good. तो दोस्तों मुंह फ्रेश हो चुका है मेरा, जैसे आपने देखा मैंने सीख का ट्राई किया दो, तो उससे मुंह फ्रेश हो चुका है और आपको मैं रिव्यू दे सकता हूँ अगला। तो दोस्तों मैं अगला आपको रिव्यू कॉकटेल बना के दिखाऊंगा हमारे royal stag barrel के साथ। जी हाँ दोस्तों, पर इसे बनाने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, एक मैंने हाल ही में अभी वीडियो डाली है दोस्तों, मैजिक मोमेंट ऑरेंज फ्लेवर का वोडका बना के सॉफ्ट ड्रिंक फैंटा के साथ और और चीज़ें उसमें मिक्स की गई है दोस्तों। तो वो काफ़ी बढ़िया कॉकटेल बना था दोस्तों, मज़ा आ गया था पी के। अगर आपने वो मेरी वीडियो देखी है तो आपको पता ही होगा दोस्तों। अगर अगर आपने वो मेरी वीडियो नहीं देखी है दोस्तों तो मैं चैनल पे जाके देख सकते हैं दोस्तों, मैंने बेल आइकन में भी दिया और डिस्क्रिप्शन में भी दिया, उस वहाँ से भी जाके देख सकते हैं आप। ये मैं बताऊंगा। चलिए दोस्तों अब बनाते हैं कॉकटेल। तो इसमें हम दोस्तों सबसे पहले हम लेंगे अपना royal stag barrel, इसको हम लेंगे इस बार तीस एम एल। ये हमने तीस एम एल डाल लिया है दोस्तों, आप देख रहे हैं। अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों ट्रोपिकाना का मिक्स फ्रूट, इसको थोड़ा सेक कर लेंगे दोस्तों। सेक करने के बाद इसमें हम डालेंगे ट्रोपिकाना का मिक्स जूस। तो ये हमने इसको खोला और इससे पहले हम इसमें बर्फ़ डालेंगे दोस्तों कि ठंडा हो जाए जल्दी जल्दी। ये तीन आइस क्यूब हमने लिया और ये इसमें डाल दिया दोस्तों। एक आइस क्यूब और डालेंगे, चार पूरा कर देंगे। कली नहीं रखना चाहता मैं, जोठा रखना चाहता हूँ दोस्तों। तो ये पड़ गया आइस क्यूब, इसमें चार आइस क्यूब में हमने डाला है और तीस M L royal stag barrel डाला है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसको ऐसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे हम मिक्स जूस। ये देखिए दोस्तों, इसको भी हम बीस से तीस एम एल डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। देखिए जूसी जूसी लग रहा है, काफ़ी बढ़िया देखने में भी लग रहा है।
तो अब इसमें हम डालेंगे हम आ, अगला आइटम जो कि हमारा है स्टिंग। आप ये स्टिंग एनर्जी ड्रिंक होता है दोस्तों, आपको पता ही होगा। अब हम इसको डालेंगे। ये हमने खोला इसको, ये खुल गया दोस्तों। इसमें थोड़ा सा स्टिंग डालेंगे दोस्तों। देखिए कलर कैसे चेंज हो रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे, एक्चुअली स्वीट होता है ज़्यादा, ये स्वीट लगेगा, हम इतना ही डालेंगे दोस्तों। और उसके बाद नेक्स्ट और जो फाइनल रह गया दोस्तों वो हम डालेंगे सोडा। गैस के लिए हम डालेंगे किल्ली सोडा। तो देखिए दोस्तों काफ़ी बढ़िया कलर आ रहा है मुझे, मैं तो यही देखे जा रहा हूँ कलर को, काफ़ी बढ़िया आ रहा है। अब इसमें हम डाल के सोडा इसको फुल कर लेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों फुल हो गया है। अब इसमें एक चीज़ और डालनी है दोस्तों, आपने लास्ट वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा, नहीं पता तो मैं आपको बताता हूँ, मेरा फेवरेट लेमन। अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों आधा लेमन। लेमन डालने से काफ़ी अच्छा लगेगा दोस्तों। तो ये पड़ गया इसमें लेमन, ये काफ़ी जूसी है ये लेमन, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। तो ये हम डाल दिए हैं दोस्तों। अब इसमें दोस्तों आ, लेमन पड़ चुका है आ, इसमें तो दोस्तों आ, इसको हम अब थोड़ा चम्मच के साथ मिक्स कर लेंगे। ये हमारा सब मिक्स हो गया दोस्तों, आप देख रहे हैं काफ़ी बढ़िया मिक्स हो गया। मेरे को सबसे अच्छी बात क्या लग रही है दोस्तों, अभी मैंने पी के ट्राई तो नहीं किया है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कलर कितना बढ़िया है दोस्तों। कुछ अलग यूनिक कलर आया है, कुछ अजीब कलर आया है, और ये कलर भी काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों। इसको मैं ऑरेंज भी नहीं कह सकता, रेड भी नहीं कह सकता, आ, कुछ अलग ही कलर आ गया है। तो अब ये करने के बाद ये कैसा लगता है दोस्तों, मैं लाइफ में फर्स्ट टाइम खुद ट्राई करने जा रहा हूँ, मैं आपको क्या बताऊँ। हाँ, पर ये पीने के बाद आपको ज़रूर बता सकता हूँ मुझे कैसा लग रहा है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, पी के देखते हैं कैसा लगता है। चेस।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
Hmm very good. Hmm वो वेरी नाइस। तो दोस्तों आपने देखा मैंने कॉकटेल बनाया था, कैसे बनाया था आपको पहले मैंने बता दिया दोस्तों। तो इसका मैं आपको ओरिजिनल लाइव अपना जो सही कमेंट है, एक्चुअल कमेंट आपको बताऊंगा, एक्चुअल रिव्यू दूंगा। तो दोस्तों मैंने इसमें royal stag barrel मिलाई और इसका सारे का कॉकटेल बनाया, जैसे बनाया आपने देखा। वो बनाने के बाद दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि इस इसमें अल्कोहल का पंची गायब हो गया दोस्तों, इसमें कोई स्पिरिट नहीं है। हालांकि तीस एम एल ही मैंने मिलाया था, पर वो आपको मैंने बताया पानी के साथ नीट मुझे कैसा लगा, हार्ड था दोस्तों। बट जैसे ही मैंने कॉकटेल बनाया पाँच परसेंट तक इसकी आ, कुछ स्मेल आ रही है अल्कोहल की, थोड़ा पंच लग रहा है पाँच परसेंट ओनली। बट मैं तो कहता हूँ किसी को पता भी नहीं चलेगा, ऐसा कॉकटेल बन गया, पीने में मज़ा आ रहा है और थोड़ा थोड़ा सुरूर भी बन रहा है दोस्तों, सुरूर में भी मज़ा आ रहा है। आप इसको तीस एम एल से साठ एम एल डालेंगे तो और अच्छा सुरूर बनेगा दोस्तों, सुरूर अच्छा बना रहा है royal stag barrel. तो मैं आपको ही बताना चाहूँगा काफ़ी बढ़िया टेस्ट आया दोस्तों, कुछ यूनिक टेस्ट आया। इसमें फ्रूट के भी टेस्ट आ रहे हैं, जैसे हमने मंगाया स्टिंग का भी टेस्ट आ रहा है दोस्तों, लेमन का भी आ रहा है, पर पंच का पाँच परसेंट ही आ रहा है, ज़्यादा नहीं आ रहा। तो बहुत ही बेहतरीन कॉकटेल है दोस्तों, मैं कहूँगा ये ज़रूर आप ट्राई करिएगा अपने घर पे। तो ऐसे आप ट्राई कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ही मज़ा आएगा दोस्तों। अगर आपने स्टिंग और फ्रूट और लेमन डाल के, सोडा बर्फ़ डाल के आपने कॉकटेल ट्राई किया है royal stag barrel के साथ, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा दोस्तों। अगर आपने नहीं किया तो आप टेस्ट करके दोस्तों मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में कैसा लगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगा दोस्तों, मैं आपको पूरा रिकमेंड करूँगा कि आप कॉकटेल बना के पीजिए दोस्तों। तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो royal stag barrel के साथ दोस्तों। तो इसका मैंने सारा आपको रिव्यू बता दिया दोस्तों। मुझे ठीक लगी दो, दोस्तों इसकी कोई मतलब कि माड़ी नहीं है। सात सौ के हिसाब से जो इन्होंने क्वालिटी दी है उस हिसाब से ठीक है दोस्तों। अगर आप कहेंगे इसको कितने पॉइंट दोगे दस में से, तो मैं क्वालिटी और रेट के हिसाब से, वैल्यू के मनी के हिसाब से और कॉकटेल के हिसाब से, खासकर कॉकटेल के हिसाब से मैं इसको दस में से साढ़े सात मार्क्स दूंगा दोस्तों। तो ये थी मेरी वीडियो दोस्तों। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है दोस्तों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, लाइक और शेयर भी करिएगा। ये वीडियो भी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा दोस्तों, और मेरे चैनल को शेयर भी करिए अपने फ्रेंड सर्कल में। अगर कोई आपसे क्वेश्चन आंसर है तो आप मेरे को कमेंट भी कर सकते हैं दोस्तों। तो ऐसे ही आपके लिए वीडियो लाता रहता हूँ दोस्तों, आपका प्यार मिलता रहता है। तो ये थी मेरी फाइनल वीडियो। अब मैं ये जो कॉकटेल बना है दोस्तों इसको मैं एंजॉय करता हूँ, आप भी अपना पैग एंजॉय करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, ओके बाय, गुड नाइट।